आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इससे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। गढ़चिरौली जिले में अशिक्षित असायरियों के आंदोलन से बिजली विभाग का कार्य प्रभावित हुआ। मराठा आरक्षण बिल विधानसभा में पास हो गया। जंगली हाथियों के उत्पात से त्रस्त ग्रामीणों में वर्षा। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। गढ़चिरौली जिले में अशिक्षित असायरियों के आंदोलन से बिजली विभाग का कार्य प्रभावित हुआ है। जी हाँ, महावितरण के लघु विद्युत विभाग ने एक संयुक्त कृति समिति का स्थापना कर अलग मांगों के लिए अपने बुधवार से गुरुवार तक दो दिन के लिए काम बंद आंदोलन का आह्वान किया है, जिसके कारण विद्युत विभाग का कामकाज बुरी तरह प्रभावित हुआ है। बिजली विभाग से संबोधित सभी कंपनियों में रोजगार पर काम कर रहे कर्मचारियों के साथ मासिक तीस प्रतिशत वेतन वृद्धि के साथ उम्र के साठ साल तक शाश्वत रोजगार मीटिंग की गारंटी मिले। प्रमुखों से इन मांगों के साथ कंपनी में नियमित सेवारत रिक्त कर्मियों के पद पर कंट्राक्टरी कामगारों को नियुक्त किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के काम समान वेतन आदेश का अमल होगा। अपघटी मृत कंत्राटी कामगारों को चार लाख रुपए मिलने वाली सहायता राशि सहायताकार पाँच लाख भुगतान करने की मांग में शामिल है। सेवारत कर्मियों पर परिवार को पाँच लाख मेडिकल योजना लागू कर उनकी प्रीमियर बिजली कंपनी व्यवस्था काम अदा करने ऐसी मांग और डॉलक उत्साह सलाह की है। आंदोलन के नेतृत्वकर्ता रंजन बल्लमवार, आवी सावस्काड़े, दिनेश खारकर, प्रशांत धावगे, आतिफ खान, सुरेश रोहनकर, राजन बबोकर, विभा चौधरी, विनोद कावड़े, रुपेश गवार गणवीर, भाग्यश्री कुंभारे, इमरान कुरैशी, सूरज नागेरे, हर्षा बोबाटे, अमोल फुलझेले, पायल मेश्राम, संतोष बनबोड़े, अतुल राजपूते ने किया। इन्होंने पाँच मार्च से बेमुदत काम बंद आंदोलन करने की चेतावनी एंडोल कोने ने दी है। बढ़ते अगली खबर की ओर। मराठा आरक्षण बिल विधानसभा में पास हो गया। राज्य सरकार की ओर से मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने मराठा समुदाय को दस प्रतिशत शैक्षणिक और नौकरी आरक्षण देने वाले विधेयक विधानसभा में पेश किया गया। मुख्यमंत्री ने अपना पक्ष रखने के बाद सभी दलों के नेताओं से इस बिल को सर्वसम्मति से पारित किया गया और अपील की गई। इसके बाद बिल और को विधानसभा में सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया। बढ़ते अगली खबर की ओर। जंगली हाथियों के उत्पात से त्रस्त ग्रामीणों में वारसा। वन विभाग उपवन संरक्षण कार्यालय में आउटपोस्ट मोर्चा यानी उत्पात मचाने वाले जंगली हाथियों के तीर्थयात्रा के साथ साथ क्षतिग्रस्त किसानों को शहीद के सैनिकों की सहायता से इन मांगों को लेकर आज सैकड़ों की शांति में ग्रामस्थ गढ़चिरौली जिले के वर्षा वन विभाग में अचानक और धरना से हद कंपन मंच दिया गया। उपवन संरक्षण सालविठल ने ऐसे माहौल को शांत कर उचित कार्रवाई का निर्देश दिया है। ज्ञात हो, आरमोरी तहसील मौजा पाथरगोटा पलस गांव शंकरनगर के अंतर्गत जोखी साखरा इन गांव में पिछले छह माह से जंगली हाथियों का उत्पात मचा हुआ है। इसी कारण से क्षेत्र में भारी नुकसान हो रहा है और ये ग्रामीण आबादी है जिसके ये इन गांव से सैकड़ों ग्रामस्थ सरपंच परिषद के जिला अध्यक्ष संजय ठाकुर के नेतृत्व में है। मांगों को लेकर वर्षा वन विभाग उप संरक्षण के कार्यालय पर कुछ कर गए। वन विभाग के अधिकारियों ने किसानों को सात बारह बार दिया ताकि श्याम प्रसाद मुखर्जी सहकारिता योजना का लाभ मिल सके, जो आज तक नहीं मिला। हाथियों के उत्पादन मचाने के से किसानों का जो नुकसान हुआ उसका सर्वेक्षण सही तरह से नहीं होता, जिस वैज्ञानिकों के काम से सुधार हो। वन क्षेत्र में तेंदुपत्ता और मुहाफूल के संकलन का काम अब जल्द ही शुरू होने वाला है। ऐसी स्थिति में हाथियों द्वारा कहीं अनहोनी घटना होने की संभावना है, इसलिए हाथियों का बद्ध कर ग्रामों को भयभुक्त करे। मांग इन सौ का निवेदन उपसंरक्षण सालविठल उद्योगपति आंदोलन का नेतृत्व सरपंच परिषद के जेल अध्यक्ष संजय ठाकुर ने किया और आंदोलन में ग्रामीणों को सहभागी लक्षण दिखाया। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराऊंगी आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए एमएनएस न्यूज़ नेटवर्क मेरे साथ यानी अर्शी अंसारी के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज़ नेटवर्क और आप देख रहे हैं एमएनएस न्यूज।